Welcome to Suryaa Tutorials. तो कैसे हो आप लोग? आज हम लोग जो है क्लास टेंथ के Chemistry के चैप्टर नंबर फोर, जो कि हमारा Carbon and its Compounds है, इसके एनसीईआरटी की सभी एक्टिविटीज़ को सॉल्व करेंगे। हर एक चीज़ को हम लोग बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक जो है बाकी चैप्टर्स के एक्टिविटी के वीडियोस को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में या आप लोग playlist में जा कर के जो है उन सभी वीडियोस को देख सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक्टिविटी 4.1 में क्या बोल रहा है कि make a list of 10 things. हम लोगों को क्या करना है, 10 चीज़ों की लिस्ट बनानी है जिनको हम लोग जो है मॉर्निंग से कंज्यूम करते हैं। तो ये जो है आपकी बहुत ज़्यादा बेसिक एक्टिविटी है। अब इस एक्टिविटी में हम लोगों को क्या बताना है कि कौन से ऐसे आइटम्स हैं जो दो या दो से ज़्यादा चीज़ों से मिलकर के बने हैं, या हमको ये बताना है कि सिर्फ एक ही मटेरियल से मिलकर के बने हैं और उनको डिफरेंट डिफरेंट बॉक्सेस में पुट करना है। तो देखो ऐसी चीज़ें जो आपके बेटा मेटल से मिलकर के बनी है तो इसमें आपके यूटेंसिल्स आ जाएंगे, that is बर्तन, स्टील बॉटल आ जाएगी, फ़ैन आ जाएगा, वॉच आ जाएगी, ठीक है। अब ऐसे सब्सटेंसेस या ऐसे आइटम्स जो आपके दूसरी चीज़ों से मिलकर के बने हैं, बहुत सारे सब्सटेंस है, इसमें बल्ब आ जाएगा, बॉटल आ जाएगी, कॉम्ब आ जाएगा, बैग आ जाएगा और क्लोथ आ जाएगा। तो ये बहुत बेसिक एक्टिविटी थी, इसको आप लोग अपने आप भी कर सकते हो। नेक्स्ट एक्टिविटी को देखते हैं, that is very very important. इस एक्टिविटी में क्या बोल रहा है कि calculate the difference in the formula and the molecular masses for. तो देखिए हम लोगों को तीन ऑप्शंस गिवन हैं, ए बी सी, ठीक है। इसमें हमको क्या बताना है कि इनके फॉर्मूले में कितना डिफरेंस होगा और साथ ही साथ इनके मॉलिक्यूलर मास में कितना डिफरेंस होगा। तो देखिए C H three O H और C two H five O H, यहाँ पे आप लोग अगर देखो तो हमारा सी एच टू ग्रुप का डिफरेंस है और इसका मॉलिक्यूलर मास कितना होता है, that is fourteen you. मैंने आप लोगों को जब चैप्टर पढ़ाया था तो होमोलोगस सीरीज में समझाया था। सेकेंड वाले ऑप्शन को देखिए, C two H five O H, C three H seven O H, यहाँ पे भी आपका जो है सी एच टू ग्रुप का डिफरेंस है और इसका मॉलिक्यूलर मास कितना हो जाएगा, फोर्टीन you. तो इन दोनों में फोर्टीन you का डिफरेंस है। सी ऑप्शन को देखते हैं, C three H seven O H, C four H nine O H, तो इन दोनों के बीच में भी बेटा क्या है, सी एच टू ग्रुप का डिफरेंस है और इसका एटॉमिक मास कितना हो जाएगा, that is fourteen you. तो हम लोगों ने फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। अब सेकंड पार्ट में क्या बोल रहा है कि arrange these alcohol in the order of increasing carbon atoms to get a family. अब आप लोगों को इतना तो समझ में आ गया कि C H three O H, C two H five O H, C three H seven, C four H nine O H, ये हमारे क्या है बेटा, ये आपके अल्कोहल की होमोलोगस सीरीज से बिलोंग कर रहे हैं। अगर आप लोगों ने चैप्टर अच्छे तरीके से पढ़ रखा होगा तो आप लोगों को ये क्लियर हो गया होगा, सामने से ही दिख गया होगा।
अब हमसे क्या बोल रहा है क्वेश्चन में कि हमको इनके increasing number of carbon atoms के बेसिस पे अरेंज करना है इसको। तो बड़े आसानी से कर देते हैं। सबसे पहले क्या था, C H three O H, then आपका क्या आएगा बेटा C two H five O H, then आपका क्या आएगा C three H seven O H, और देन आपका क्या आएगा C four H nine O H. तो देखिए आपके इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज हो गए कि नहीं हो गए भाई। सबसे ज़्यादा कार्बन जो है सी फोर के पास है और सबसे कम कार्बन जो है C H three O H के पास है। थर्ड पार्ट में क्या बोल रहा है कि generate the homologous series for compounds containing up to four carbons to the other functional group. अब आप लोग जो है अगर टेबल 4.3 को देखोगे एनसीईआरटी की, तो वहाँ पे आपको चार ग्रुप गिवन है। एक आपका हेलोजन ग्रुप है, एक आपका एल्डिहाइडिक ग्रुप है, एक आपका कीटोनिक ग्रुप है और एक आपका कार्बोक्सिलिक ग्रुप है। हमसे इसमें क्या बोल रहा है कि हमको जो है इन सब की होमोलोगस सीरीज को बनाना है और चार कार्बन तक की बनाना है। तो फर्स्ट केस में हम लोग जो है बेटा हेलोजन ग्रुप को ले रहे हैं और हेलोजन में भी हम लोग क्या ले रहे हैं, क्लोरीन ले रहे हैं। तो फर्स्ट मेंबर क्या होगा, C H three C L. Second member क्या होगा, C two H five C L. Third member क्या होगा, C three H seven C L. Fourth member आपका क्या हो जाएगा, C four H nine C L. तो, तो यहाँ से आप लोग देखिए हम लोगों ने जो है हेलोजन ग्रुप की होमोलोगस सीरीज को बना दिया। अब एल्डिहाइड ग्रुप की बात करते हैं तो यहाँ पे हमारा फंक्शनल ग्रुप क्या होता है, सी एच ओ होता है। तो फर्स्ट मेंबर क्या होगा, C H three C H O. Next क्या हो जाएगा, C H three C H two C H O. Third क्या होगा, C H three C H two C H two C H O. और लास्ट आपका क्या हो जाएगा बेटा, C H three C H two C H two then C H two और सी एच ओ। तो देखिए आपका क्या हो गया बेटा, ये यहाँ पे आपके हम लोगों ने जो है एल्डिहाइड की क्या कहते हैं जो है होमोलोगस सीरीज बना दी कि नहीं बना दी। इसी तरीके से अपने लोगों को कीटोन बनाना है। तो कीटोन बेटा हमारा फंक्शनल ग्रुप क्या होता है, सी ओ, और इसकी जो आपकी होमोलोगस सीरीज होती है ये थर्ड कार्बन के एटम से स्टार्ट होती है, that is C H three C O C H three. ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आपके तीन कार्बन है। नेक्स्ट आपका क्या होगा, C H three C H two C O C H three. Third member आपका क्या हो जाएगा बेटा, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, जगह कम पड़ गई, C H three C O C H two और सी एच थ्री। ठीक, यहाँ पे बेटा एक और आप लोग ऐड कर दो तो सी टू एच फोर। ठीक, और लास्ट आपका क्या हो जाएगा, that is C H three C three H six और C O C H three. ठीक है बेटा, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका कीटोन की होमोलोगस सीरीज हो जाएगी। अब हम लोग जो है बेटा कार्बोक्सिलिक एसिड की जो है होमोलोगस सीरीज को देख लेते हैं। तो देखिए C H three C O O H, then आपका क्या आ जाएगा C H three C H two C O O H. Third member क्या होगा बेटा, C H three C H two C H two C O O H, और लास्ट आपका क्या हो जाएगा सी एच थ्री। अब देखिए C H two C H two और एक सी एच टू और जुड़ेगा तो हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, C three H six C O O H. तो यहाँ से आप लोग देखिए ये हमारा क्या हो जाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड की होमोलोगस सीरीज हो जाएगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविटी थी, यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। अब हम लोग जो है एक्टिविटी 4.3 को देखते हैं। तो देखिए इस एक्टिविटी में हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पे हमको कुछ Carbon के कंपाउंड्स लेने हैं, फॉर एग्जांपल नेप्थलीन, कैम्फोर और अल्कोहल, ठीक है, और इनको बर्न करना है। फिर हम लोगों को जो है जो फ्लेम प्रोड्यूस हो रही होगी, जब हम लोग जो है इन तीनों Carbon के कंपाउंड्स को बर्न कर रहे होंगे तो वहाँ पे जो फ्लेम प्रोड्यूस हो रही होगी उसको चेक करना है और बताना है कि किस तरीके की फ्लेम हमको मिल रही है। तो अगर हम लोग कैम्फर और नेप्थलीन को बर्न करते हैं बेटा, तो क्योंकि हमारे अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होते हैं, यहाँ पे हमें येलो फ्लेम मिलती है। अल्कोहल हमारा जो होता है बेटा, ये आपका जो है सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होता है, तो यहाँ पे हमको ब्लू फ्लेम मिलती है और ये आपका कंप्लीटली बर्न कर जाता है। ठीक है, सेकेंड पार्ट में क्वेश्चन में क्या बोल रहा था कि अगर हम लोग जो है किसी मेटल को रखते हैं या कोई भी प्लेट को रखते हैं तो डिपोजिशन कहाँ पे होगा, तो डिपोजिशन जो है बेटा आपका अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के केस में होगा। यहाँ पे आपका कंप्लीट कंबंशन नहीं होगा और येलो फ्लूम प्रोड्यूस होगी। इसी तरीके से हम लोग जो है अपनी नेक्स्ट एक्टिविटी को देखते हैं, दैट इज एक्टिविटी 4.4। तो देखिए यहाँ पे हम लोगों को क्या बोल रहा है बेटा कि light a Bunsen burner, adjust the air holes at the base to get different types of flames, presence of smoke. When do you get a yellow sooty flame and when do you get a blue flame. तो देखिए सिंपल सी बात है, एक्टिविटी में हमसे क्या बोल रहा है बेटा कि हमको एक बर्नर लेना है और उसके होल्स को इस तरीके से एडजस्ट करना है कि एक बार हम लोग जो है उसमें प्रॉपर तरीके से ऑक्सीजन को प्रोवाइड कर रहे हों, कंप्लीट कंबंशन हो जाए, और एक बार हम लोगों को इस तरीके से जो है उसको रखना है कि वहाँ पे जो है कंप्लीट कंबंशन ना हो, इनसफिशिएंट ऑक्सीजन पहुँचे। तो देखिए जब आपका सफिशिएंट ऑक्सीजन की सप्लाई होगी तो ब्लू फ्लेम प्रोड्यूस होगी, और जब आपकी इनसफिशिएंट ऑक्सीजन की सप्लाई होगी तो यहाँ पे क्या होगा बेटा, येलो फ्लेम प्रोड्यूस होगी। तो अगेन ये एक्टिविटी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चंस जो हैं फ्लेम से हर साल क्वेश्चन एक पूछा जाता है।
अब हम लोग जो है अपनी नेक्स्ट एक्टिविटी को देखते हैं, दैट इज एक्टिविटी 4.5। तो देखिए इस एक्टिविटी में क्या बोल रहा है कि हमारे पास एक टेस्ट ट्यूब है, इस टेस्ट ट्यूब में तीन एम एल इथेनॉल प्रेजेंट है। हम लोग क्या कर रहे हैं बेटा, 5% सोल्यूशन ले रहे हैं एल्कलाइन के एम एन ओ फोर की, और ड्रॉप बाय ड्रॉप हम लोग क्या कर रहे हैं, इसमें ऐड कर रहे हैं। अब फर्स्ट क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि ये जो पोटेशियम परमैंगनेट का कलर है क्या ये वैसा ही रहेगा? तो आप कहोगे नहीं सर, कलर जो है डिसअपियर हो जाएगा। जैसे ही इथेनॉल जो है पोटेशियम परमैंगनेट के साथ डिसॉल्व करेगा, कलर क्या होगा आपका, डिसअपियर होने लगेगा। अब नेक्स्ट पार्ट में क्या बोल रहा है कि why does the colour of potassium permanganate not disappear when excess is added. तो देखो बेटा, अभी हम लोगों ने जब कम क्या कहते हैं के एम एन ओ फोर को ऐड किया तो क्या हुआ, जितना भी अल्कोहल था उसने रिएक्ट किया और कलर डिसअपियर हो गया। अब जब अल्कलाइन के एम एन ओ फोर हमारे पास एक्सेस अमाउंट में होगा तो उस कंडीशन में क्या होगा कि जो इथेनॉल प्रेजेंट था बीकर में वो पूरा का पूरा डिजॉल्व हो जाएगा और रिएक्शन रुक जाएगी, रिएक्शन जो है स्टॉप हो जाएगी आपकी, ठीक है। तो बचेगा क्या, यहाँ पे आपके पास जो है सोल्यूशन बचेगी कि नहीं बचेगी पोटेशियम परमैंगनेट की, दैट इज के एम एन ओ फोर, और ये आपकी पर्पल कलर की होती है। तो इस वजह से क्या होगा कि जो आपका कलर है वो फेड नहीं करेगा जब आप लोग जो है एक्सेस पोटेशियम परमैंगनेट को बीकर में डिसॉल्व करोगे। नेक्स्ट एक्टिविटी को देखते हैं बेटा, दैट इज एक्टिविटी 4.6। अब ये एक्टिविटी बहुत ईजी है। इसमें क्या बोल रहा है कि बेटा हम लोग इथेनॉल में जब सोडियम को ऐड करेंगे तो क्या होगा, कौन सी गैस प्रोड्यूस होगी। तो देखिए इथेनॉल जब हमारा सोडियम के साथ रिएक्ट करता है तो ये सोडियम इथॉक्साइड बनाता है, that is C H three C H two O N A. मैंने आप लोगों को जब इथेनॉल की केमिकल प्रॉपर्टीज़ पढ़ाई थी तो वहाँ पे समझाया भी था, और यहाँ पे हमारी हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस हो जाती है। नेक्स्ट एक्टिविटी को देखते हैं, एक्टिविटी 4.7। फर्स्ट पार्ट में क्या बोल रहा है, compare the pH of dilute acetic acid and hydrochloric acid using both litmus paper and universal indicator. तो देखिए एक्चुअल में हमारे पास बेटा दो एसिड हैं, एक एसिटिक एसिड है और एक हमारे पास हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, दोनों ही डाइल्यूटेड हैं। तो देखिए आपका वीक एसिड है, ये आपका स्ट्रॉन्ग एसिड है। तो ये क्या दोनों लिटमस टेस्ट देंगे? आपने कहा सर दोनों लिटमस टेस्ट देंगे, दोनों आपके एसिड हैं, पहली बात क्लियर हो गई, दोनों लिटमस टेस्ट देंगे। अब थर्ड पार्ट में क्या बोल रहा है कि does the universal indicator show them equally strong acid. क्या आपका जो पीएच स्केल है जो कि आपका यूनिवर्सल इंडिकेटर है, क्या ये जो है इन दोनों को इक्वल कलर प्रोवाइड करेगी? आपने कहा सर नहीं, क्योंकि एसिटिक एसिड हमारा क्या है, वीक एसिड है, तो इसका कलर क्या होगा, येलो होगा, और डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड हमारा क्या है, that is a strong acid, तो इसका कलर क्या होगा, ये रेड कलर का होगा। तो कलर हमारा क्या होगा, दोनों ही केसेस में डिफरेंट होगा। नेक्स्ट एक्टिविटी को देखते हैं, एक्टिविटी 4.8। अब इस एक्टिविटी में क्या बोल रहा है बेटा कि हम लोगों को इथेनॉल गिवन है और ग्लेशियल एसिटिक एसिड गिवन है। अब ग्लेशियल एसिटिक एसिड आपका क्या होता है बेटा, जो आपका फ्रीज होता है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको गर्म कर लेंगे। अब जैसे ही हम लोगों ने इनकी रिएक्शन कराई in the presence of concentrated H two S O four, हमको क्या मिलेगा, हमको ये बताना है, ठीक है। जो मिक्सचर होगा ये हमें क्या प्रोवाइड करेगा। तो आप लोगों को पता है कि जब भी हमारा अल्कोहल, जब भी हमारा अल्कोहल कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ रिएक्ट करेगा तो बेटा यहाँ पे क्या बनेगा आपका, यहाँ पे आपके ईस्टर की फॉर्मेशन होगी। मैंने आप लोगों को जब चैप्टर पढ़ाया था तो वहाँ पे बताया भी था, ये आपकी ईस्टेरिफिकेशन रिएक्शन कहलाती है, पढ़ाया भी था मैंने आप लोगों को। तो देखिए यहाँ पे आपकी ईस्टर की फॉर्मेशन होगी और ईस्टर्स जो होते हैं आपके, ये आपके स्वीट स्मेलिंग सब्सटेंस होते हैं, इनकी फ्रेगरेंस बहुत अच्छी होती है। अब हम लोग जो है अपनी नेक्स्ट एक्टिविटी को देखते हैं, दैट इज एक्टिविटी 4.9। तो देखिए इस एक्टिविटी में हम लोगों को क्या करना है बेटा, एक टेस्ट ट्यूब में जो है सोडियम कार्बोनेट को लेना है और इथेनोइक एसिड को लेना है। तो देखिए सोडियम कार्बोनेट जब हमारा इथेनोइक एसिड के साथ रिएक्ट करेगा तो देखिए एसिड जब हमारा मेटल कार्बोनेट के साथ रिएक्ट करता है तो यहाँ पे क्या बनता है बेटा, सॉल्ट बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस होती है और वाटर बनता है। अब सेकेंड पार्ट में क्या बोल रहा है कि जो हमारी गैस प्रोड्यूस हो रही है, अगर हम लोग इसको लाइम वाटर से पास करेंगे तो हम क्या ऑब्जर्व करेंगे। तो सिंपल सी बात है बेटा, लाइम वाटर हमारा होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, जिसको हम लोग स्लेक्ड लाइम भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये लाइम वाटर जब आपका कार्बन डाइऑक्साइड गैस के साथ रिएक्ट करता है तो ये कैल्शियम कार्बोनेट को बनाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, जो हमारी सोल्यूशन है ये आपकी मिल्की कलर की हो जाती है। अब नेक्स्ट पार्ट में क्या बोल रहा है कि जो हमारी गैस प्रोड्यूस हो रही है हम लोग क्या इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो आपने कहा हाँ, जो हमारी गैस प्रोड्यूस हुई है हम लोग उसको क्या कर सकते हैं, ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। देखिए नेक्स्ट पार्ट में क्या बोल रहा है कि क्या हम लोग इस एक्टिविटी को सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ रिपीट कर सकते हैं इंस्टेड ऑफ सोडियम कार्बोनेट। तो देखिए जब हमारा carboxylic acid, that is an acid, acid हमारा जब मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ रिएक्ट करता है तो भी हमको क्या मिलता है, सॉल्ट मिलता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस मिलती है और वाटर मिलता है। तो ये आप लोगों ने चैप्टर नंबर जब सेकंड पढ़ा होगा तो वहाँ पे आप लोगों ने प्रॉपर्टीज़ में देखा होगा।
अब देखिए हम लोग जो है अपनी नेक्स्ट एक्टिविटी को देखते हैं, एक्टिविटी 4.10। इस एक्टिविटी में क्या बोल रहा है कि हम लोगों को दो टेस्ट ट्यूब लेने हैं, टेस्ट ट्यूब ए और टेस्ट ट्यूब बी। एक टेस्ट ट्यूब में क्या करना है, वाटर के साथ ऑयल को ऐड करना है। दूसरे टेस्ट ट्यूब में क्या करना है, वाटर के साथ ऑयल को ऐड करना है और सोप को भी ऐड करना है। ठीक है, अब फर्स्ट पार्ट के क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि can you see the oil and water layer separately in both the test tube immediately after you stop shaking them. तो आपसे ये बोल रहा है कि जैसे ही आप लोग जो है इन दोनों टेस्ट ट्यूब को या बॉटल्स को शेक करते हो, क्या आप ये देखते हो कि तुरंत जो है ऑयल डिसअपियर हो गया? तो हमने कहा नहीं, तुरंत आपका ऑयल जो है डिसअपियर नहीं होता है। अब हम लोग जो है इस टेस्ट ट्यूब को थोड़े टाइम के लिए छोड़ देते हैं। थोड़े टाइम बाद हम लोग ये देखेंगे कि जो आपकी ऑयल लेयर है, जो आपका ऑयल वाली लेयर है, ये हमारे टेस्ट ट्यूब ए से सेपरेट नहीं कर पाएगी। ठीक है, टेस्ट ट्यूब बी से क्या करेगा, हमारा जो ऑयल लेयर है वो सेपरेट कर जाएगा। ठीक, लेकिन टेस्ट ट्यूब ए में पहले सेपरेट नहीं होगा। क्लियर हो रहा है कि नहीं क्लियर हो रहा है? नेक्स्ट एक्टिविटी को देखते हैं, एक्टिविटी 4.11। अब देखिए एक्टिविटी 4.11 में क्या बोल रहा है, मैं आपको बता दे रहा हूँ। हम लोग दो टेस्ट ट्यूब ले रहे हैं, टेस्ट ट्यूब ए, एक test tube B. Test tube A में हमारे पास क्या है, रेन वाटर है और सोप है। टेस्ट ट्यूब बी में हमारे पास क्या है, हॉट वाटर है और सोप है। तो आप सभी लोगों को पता है कि सोप हमारा जो है हार्ड वाटर के साथ फोम की फॉर्मेशन नहीं कर पाता है। तो देखिए आपका जो टेस्ट ट्यूब ए होगा उसमें ज़्यादा फोम की फॉर्मेशन होगी, और टेस्ट ट्यूब बी में अगर हम लोग देखें, क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने सोप भी ऐड कर रखा है, तो यहाँ पे हम लोगों को क्या मिलेगा बेटा, वाइट प्रेसिपिटेट मिलेगा, क्योंकि हमारा सोप जो है डिजॉल्व ही नहीं हो पाएगा। तो आप लोग ये ऑब्जर्व करोगे कि हमारा जो वाइट प्रेसिपिटेट है वो रिमेन रह जाएगा। तो टेस्ट ट्यूब बी में जो है लेदर फॉर्म नहीं होगी अच्छे तरीके से, टेस्ट ट्यूब ए में हमारी बहुत अच्छे तरीके से फॉर्म प्रोड्यूस होगी। अब हम लोग जो है अपनी नेक्स्ट एक्टिविटी को देखते हैं, दैट इज एक्टिविटी 4.12। बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है। देखो हम लोगों को दो टेस्ट ट्यूब लेने हैं, test tube A and test tube B. ले लिए भाई दो टेस्ट ट्यूब। एक टेस्ट ट्यूब में हम लोगों को क्या करना है, वाटर के साथ सोप को ऐड करना है। दूसरे टेस्ट ट्यूब में हम लोगों को वाटर के साथ डिटर्जेंट को ऐड करना है। अब यहाँ पे आप लोग एक चीज़ और देखो कि जो वाटर है ये हमारा हार्ड वाटर है, ठीक है। दोनों केस में हम लोगों ने क्या किया है, हार्ड वाटर लिया है। अब पहले क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि do both the test tube have same amount of foam, तो आपने कहा नहीं भाई, दोनों में सेम अमाउंट की झाग नहीं प्रोड्यूस होगी।
सोप के साथ जब भी हम लोग जो है हार्ड वाटर को ऐड करेंगे यहाँ पे फोम प्रोड्यूस ही नहीं होता है, ना के बराबर होगा। लेकिन डिटर्जेंट के साथ जो है फोम प्रोड्यूस करता है, इवन हार्ड वाटर के केस में भी, क्योंकि इसका जो क्लीनिजिंग एक्शन होता है ये सोप के कंपैरिजन में क्या होता है, ज़्यादा अच्छा होता है। अब सेकेंड पार्ट में क्या बोल रहा है कि in which test tube is a curdy solid formed. अब देखो टेस्ट ट्यूब ए में क्या होगा, क्योंकि आपका कंप्लीट डिजॉल्व नहीं होगा तो यहाँ पे आपका क्या बन जाएगा, वाइट कलर का प्रेसिपिटेट बन जाएगा। तो देखो इस तरीके से हम लोगों ने जो है carbon and its compound chapter के एनसीईआरटी की सभी एक्टिविटीज़ को सॉल्व कर लिया। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ जो है वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप लोगों को जो है इन सभी एक्टिविटीज़ की पीडीएफ को डाउनलोड करना है तो आप लोग जो है टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो, वहाँ पे सभी चैप्टर्स की पीडीएफ जो है आप लोग डाउनलोड कर लो।